हेलो दोस्तों तो अगर आपको ये बिरयानी खानी है ना तो आखिरी तक वीडियो में बने रहिएगा। और अगर एक बार ये बिरयानी बना के खा लिए ना तो कसम से मैं बोल रही हूँ, दोबारा कोई बिरयानी नॉनवेज का आप खाना नहीं पसंद करेंगे। और इतनी इजी तरीके, इतनी इजी कि शायद ही आप जानेंगे, क्योंकि बहुत लोगों को पता है कि नॉनवेज वाला बिरयानी में बहुत टेंशन होता है। नहीं, सबसे आसान तरीके से मैं आपको आज नॉनवेज बिरयानी सिखाऊँगी। एक बार ये देखना और ट्राई करना और बताना कि कैसी बिरयानी बनेगी आपकी। और ये खिला खिला चावल कैसे बनी है, इतनी अच्छी बिरयानी कैसे, इतनी यमी। और मैं अपने घर नहीं बना रही हूँ क्योंकि मेरे घर नॉनवेज नहीं बनता, मैं अपनी सिस्टर के घर बना रही हूँ। वहाँ कोई प्रोग्राम था तो उसमें मैंने बनाया था ये। तो चलिए देखते हैं कि ये चिकन बिरयानी कैसे बनेगी। यहाँ मैंने डेढ़ के जी ले लिया है चिकन और मैंने 500 ग्राम दही लिया है। अगर मेजरिंग कप से बोलूँ ना तो आप एक कप और हाफ कप लेना, मेजरिंग कप जिसे बेकिंग होता। और तीन टी बी एस पी भर के मैंने अदरक लहसुन लिया है बड़े वाले चम्मच से, जो बड़ी वाली चम्मच घर में खाने की होती है ना उससे मैंने लिया है। और ग्राम में बोलूँ तो कम से कम डेढ़ सौ ग्राम अदरक लहसुन का पेस्ट है। और मैंने यहाँ लिया एक कटोरी से डेढ़ कटोरी यहाँ तेल, ग्राम में बोलूँ तो कम से कम 300 ग्राम ये तेल है। और मैंने दो मुट्ठी बिलिस्ता लिया है। और यहाँ मैंने तीन चम्मच टी बी एस पी से तीन टी बी एस पी मैंने बिरयानी मसाला और तीन टी बी एस पी मैंने रेड चिली पाउडर पर कश्मीरी रेड चिली पाउडर है। और तीन मैंने बड़े स्लाई साइज़ का स्लाइस करके टमाटर ले ली और सारे साबुत मसाला चार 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 करके मैंने ले लिया है यहाँ पे। और लगभग यहाँ पचास ग्राम आप घी डाल दीजिए। और कम से कम मैंने पंद्रह से सोलह यहाँ ग्रीन चिली को स्लाइस करके ले ली थी और इसमें ये डाल देंगे। इसके बाद थोड़ी सी कसूरी मेथी डाल दीजिए और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दीजिए। इतनी इजी ना अब तक आप बिरयानी नहीं सीखे होंगे, इतनी इजी है क्या बताऊँ, और फटाफट बनने वाली है। और इसके बाद क्या करें, इसे मिक्सिंग देंगे और हाथ से मिक्स करिए, इतने अच्छे से मिक्स करिए कम से कम दो से तीन मिनट कि पूरी दही और मसाला और चिकन एक हो जाए। इतने अच्छे से मिक्स करना, बिल्कुल टेंशन फटाफट, मतलब जो पहली बार नॉनवेज बिरयानी बना रहा हो ना वो भी बना लेगा। तो मैं बनाने गई थी अपनी बहन के घर, उनके घर एक पार्टी था तो उनके घर मैंने बिरयानी बनाए थे और चिकन दो तीन तरीके के मैंने बनाया था। तो अगर आपको सीखना है और चिकन तो आप देख लेना, कमेंट करना, तो मैं आपको और सी रेसिपी नॉनवेज में लाऊंगी, पर मेरे घर नहीं बनता, सॉरी। महीने में दो तीन वीडियो बस मैं लाने की पूरी कोशिश करूँगी। मेरी बहनों के घर बनता है, मम्मी पापा के घर बनता और कहीं नहीं बनता। उसके बाद मैंने थोड़ी सी धनिया पत्ता डाल दिया था। अब मैं यहाँ क्या करूँगी ना, यहाँ मैंने बड़ा सा एक भगोना ले लिया है और सारे चिकन जो मिक्स करके मैंने रखा था लगभग दो घंटे के लिए। टाइम हो तो कम से कम दो घंटा, नहीं हो तो कम से कम एक घंटा। टाइम हो तो ज़रूर रखिए दो घंटा, दो घंटा तीन घंटा चलेगा, लेकिन कम से कम एक घंटा पूरी मिक्सिंग दे के आप बाहर रख सकते हैं काउंटर पर, फ्रिज की ज़रूरत नहीं। अगर मान लें कोई प्रोग्राम है, बहुत ज़्यादा काम है, तो आप इसे मिक्सिंग देखिए फ्रिज में तीन चार घंटे के लिए आराम से रख सकते हैं, ज़्यादा नहीं, तीन से चार घंटे के लिए फ्रिज में रख सकते हैं।
उसके बाद मैंने कुछ भी नहीं किया, कुछ भी, उसी बस भगोना में मैं टोटल ला के वैसे ही डाल दी। अब इसे कुछ भी नहीं करना क्योंकि टोटल चीज़ हम लोग पहले ही डाल दिए। अब इसे कम से कम मीडियम फ्लेम पे कम से कम 80 परसेंट कुक होने तक हम इसे पकाएँगे। तो नॉन वेज में, बिरयानी में, मटन में, चिकन में, अंडा में कुछ और आपको सीखना है तो कमेंट करना। पर मैं वीडियो बहुत जल्दी जल्दी नहीं लाऊँगी क्योंकि मेरे घर बिल्कुल नहीं बनता। हम लोग खाते हैं पर मेरे हस्बैंड नहीं खाते तो मेरे घर नहीं आता। इसके लिए सॉरी, मैं पर कोशिश करूँगी क्योंकि बहनों के घर अक्सर बनता है तो मैं जाती हूँ तो बनाती हूँ क्योंकि मेरे से वो लोग बनवाते हैं। तो भी आपको सीखना हो तो कमेंट करना, तो नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर मैं सिखा दूँगी। तो मैं इसे चला चला के कुक करना है, कम से कम 80 परसेंट करना है, पर इतने आसानी से चलाना कि टूटे ना ज़्यादा। बस मेरी वीडियो स्पीड है इसलिए ऐसे दिख रहा है, नहीं तो बहुत आसानी से आपको चलाना पड़ेगा। कुछ भी मैंने नहीं डाला बिल्कुल, क्योंकि सब चीज़ मैंने पहले ही डाल दिया था। अब मैं इसे कुक करूँगी अच्छे से ढक ढक के, आराम से इसे कुक करिए। और ये बिरयानी बहुत यमी, कसम से बहुत टेस्टी। मैं तो बना के घर पे चलाई थी, लेकिन रात को मैसेज आया, कॉल आया कि मतलब कि इतनी टेस्टी बनी थी बिरयानी, क्या बताने को। तो बगल में मैं चावल कुक करने के लिए रख दी। जैसे मैंने यहाँ चिकन कुक कर रही थी उसी समय से मैं चावल कुक कर रही थी, क्योंकि चिकन के लिए ना तुरंत फ्रेश मतलब बना हुआ लेती हूँ, पहले का रखा हुआ चावल नहीं। तो पहले चार पाँच घंटा में भिगो के रख दी थी चावल, बस कुछ नहीं डाली थी, बस चावल भिगो के रख दी थी, उसमें दो एक मुट्ठी डाल दी थी उसमें नमक, और उसके बाद छान के मैं ले लूँगी। तो मेरा चिकन लगभग हो गया है। इसके बाद मैं क्या करूँगी, थोड़ी देर के लिए मैंने रख दिया था क्योंकि मेरे चावल कुक नहीं हुआ था। अब मैं क्या करूँ, जब तक मेरा चावल कुक हो गया है तो मैं फिर से वो ले ली हूँ। अब मैं इसमें क्या करूँगी, इसमें दो पार्ट कर लूँगी, आधा मैं निकाल दूँगी, आधा ऐसे ही रहेगा। तो आधा ऐसे ही रहेगा, आधा निकाल देंगे। इसके बाद लेयर लगाएँगे बिरयानी का। लेकिन बिरयानी ज़रूर बनाइएगा और कमेंट भी ज़रूर करें। तो देखिए मैंने आधा निकाल दिया, आधा रखा है। अब इस पर क्या करेंगे, तुरंत उसी में से गरम गरम बना हुआ है, अगर आपका चिकन पहले बन जाए तो उससे साइड में रख दीजिए, पर चावल पहले करना लीजिए और तुरंत छन्नी से छान छान के इसमें डालिए। तो मैंने तुरंत छान छान के अपनी बहन के हेल्प से हम दोनों मिल के फटाफट और इसमें डालते गए। तो दो पार्ट में मैंने देखिए, मैं चावल भी लेती डेढ़ के जी और मैंने लिया था यहाँ चिकन भी डेढ़ के जी, दोनों मैंने बराबर लिया था। और मेरी सेला बासमती चावल था जिसे मैं चार घंटे के लिए भिगो के धो के रख दी थी, फिर उबाली थी। इसके बाद मैंने धनिया पत्ता डाला, यहाँ घी डाला। मैं मार्केट में बहुत ढूंढी पर मुझे पुदीना नहीं मिला। कोशिश करिएगा पुदीना मिलेगा, डालिएगा। तो दो चम्मच यहाँ पुदीना ज़रूर डालिएगा, पुदीना का पत्ता ज़रूर डालिएगा। इसके बाद मैं थोड़ी सी केवड़ा एसेंस डाल दूँगी, एक दो ड्रॉप ज़्यादा नहीं। अगर अगर आपके पास केवड़ा वाटर हो तो केवड़ा वाटर डाल दीजिए। और यहाँ आप बिलिस्ता डालिए, बिलिस्ता तला हुआ मार्केट में प्याज मिलता है, मैं अक्सर रखी रहती हूँ तो मैं डाल देती हूँ अपने पास। तो ये देखिए, आप थोड़ी सी ना दूध में मैं कलर डाली थी, एक ऑरेंज कलर और एक मैंने येलो कलर डाली थी। दो कलर में ना दो दो चम्मच दूध लेके मिक्स करके रख ली थी ताकि डालना पड़े इसमें। और मैं घी यहाँ भी डाल दूँगी, फिर यहाँ घी भी डाल दी मैंने, ऊपर से और घी डाल दिया। इसके बाद जो और चिकन जो पहले से निकाल के रखे थे वो चिकन डाल देंगे टोटल ग्रेवी के साथ में। थोड़ी ग्रेवी चाहिए, हल्की सी ग्रेवी रखिए, ज़्यादा ड्राई मत रखने तो नीचे से जल जाएगा। इसके बाद सेम वैसे ही चावल लाएँगे, फिर लेयर लगाएँगे। और मैंने इसे कुक किया था, डायरेक्ट मैंने कुक किया था 10 मिनट लो फ्लेम पे। याद रखिए डायरेक्ट मैंने कुक किया था लो फ्लेम पे डायरेक्ट 10 मिनट के लिए, ज़्यादा नहीं। इसके बाद हम क्या करेंगे ना, इसके बाद हम तावा रख के कुक करेंगे। कम से कम मैंने कुक किया था तावा रख के 20 मिनट, वो भी लो फ्लेम पे। तावा रख के 20 मिनट लो फ्लेम पे। तो जितना मैंने चावल बचा था फिर रख दिया। मैंने मेजरमेंट बता दिया, जितना मैंने चावल लिया था उतनी बिरयानी। Market में क्या होता है ना कि तीन गुना चावल होता है तो एक गुना होता है, बस एक भाग होता है बस चिकन और तीन भाग होता है चावल, ऐसे बनाते हैं वो लोग। पर एक बार आप अपने घर में बनाए तो अपने अंदाज से बनाइए, चिकन कम ज़्यादा कितना डाल सकते हैं। इसके ऊपर मैंने फिर से बिलिस्ता डाल दिया। बिलिस्ता ज़रूर डालिए, अगर आपको तलने आता है तो घर में प्याज तल लीजिए। और इसके बाद मैंने डाल दिया दो तीन चम्मच घी। घर का घी हो सबसे बेस्ट, कभी भी बिरयानी बने तो घर का घी। और मैंने कलर डाला, इसलिए कलर डाला क्योंकि यहाँ पार्टी हो रही है, और दूसरी वजह थी कि आपको भी दिखानी थी कि कलरफुल बिरयानी कैसी होती है। आप पहले भी देखे थे, लास्ट में भी देखना कि ये बिरयानी कैसी बनी। तो प्लीज़ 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 कमेंट करिएगा और बताइएगा कि ये बिरयानी आपको कैसी लगी है। तो देखिए मैं एक थाली रख के चेक कर रही थी क्या ढक्कन बराबर लग जाएगा, तो इसलिए मैं चेक करी। इसके बाद मैंने आटा गूंद के मैं पूरी लेयर लगा दूंगी और ये इस थाली को चिपका दूंगी। कितने टाइम कैसे बेक करना अभी मैंने आपको बता दिया। नॉनवेज में कुछ और सीखना है तो कमेंट करिएगा और प्लीज़ प्लीज़ लाइक से सब्सक्राइब जरूर करिएगा मेरे चैनल को, और वीडियो में आखिरी तक बने रहिए। ये बिरयानी बहुत यमी लगती है। चावल को जब भी कुक करो ना तो उसमें याद से एक के जी में आराम से दो चम्मच चावल में नमक डाल दीजिए, ताकि थोड़ा चावल में नमक आ जाए, नहीं तो सादा सादा लगता है, इसलिए उसमें थोड़ा सा नमक डाल के फिर उबालिए। तो मैं चारों तरफ इसे चिपका दी। मैंने बताया मैंने पहले दस मिनट ऐसे डायरेक्ट कुक कर ली, उसके बाद इनडायरेक्ट। अब ये बन गया फटाफट रेडी। बच्चे भी रेडी थे कब से, जल्दी निकालो मौसी जल्दी खाना है। तो ये देखिए हमारी चिकन बन के रेडी हो गई। ये है दम बिरयानी चिकन, बहुत बनती है फटाफट और बहुत टेस्टी लगती है। तो देखिए मैं आपको निकाल के दिख दिखा। इसके लिए मुझे भर भर के लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर चाहिए। प्लीज़ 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 कमेंट करके बताइएगा कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी और नेक्स्ट रेसिपी में क्या देखना है। तो चलिए फ्रेंड कल फिर मिलते हैं।